हेलो फीजियोज, मैसेफ निधी पटे, मैसेफ दड़कन पटे, वी आर पफॉर्मिंग वीडियो ऑफ गोनियोमेटरी ऑफ अपडले गोनियोमेटर के लिए ये इंस्ट्रुमेंट है जिसे हम गोनियोमेटर बोलते है इसके पार्ट से ये फलक्रम है ये मुवबल आम है, ये स्टेबल आम है और ये मेजर्स है जिसे हम मेजर करते कि जॉइंट का एंगल क्या है और ये स्मॉल जॉइंट के लिए यूज होता है हम परफॉम कर रहे हैं शोल्डर फ्लेक्शन उसमें हमारा फलक्रम पॉइंट है ग्रेटर ट्यूबर कल मुवबल आम है पैरलल टू यूम्रस स्टेबल आम है स्ट्रेट टुदी मुवबल आम शोल्डर परफॉम कर नॉर्मल रेंज है शोल्डर फ्लेक्शन की 0-180 डिग्री शोल्डर एक्सेंशन के लिए हम उल्टा करें ग्यों उसका और वो है 180-0 शोल्डर अबडक्शन फुल्क्रम पॉंट इस अड्रो मुवबल आम ए आंटिर रस्प्वर्ट फोर यूम्रस स्टेबल आम होरीजंटल टू दी ट्लेकल पफॉम कर शोल्डर अबडक्शन शोल्डर अबदक्शन करने के टाइम हम पेशन को बोलेगे कि अपना हैड एक तरफ रखे कि कि उनको हाम ना हो रेंज फॉर शोल्डर अबदक्शन इस 0-180 और फोर अबदक्शन इस 180-0 patient position supine line, shoulder 90 degree abducted, elbow 90 degree flex so for internal rotation and external rotation of shoulder the fulcrum point is oligranone process the movable arm is anterior aspect of forearm and stable arm is perpendicular to the ground so for internal rotation range of internal rotation is 0 to 70 degree for external rotation the range is 0 to 90 degree for elbow flexion patient position supine line fulcrum point lateral epicondyle movable arm parallel to the radius stable arm parallel to the humerus elbow flexion cut normal range 0 to 130 and for elbow extension normal range 130 to 0 so for the first time